हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू दा चैनल माइनम इस गगन एडवेल इस्टेक्टर वाया नुटरन स्कूल तो आज के अपने स्टेडियो में देखने वाले जावास्किप में इस्परेटर ओपरेटर के यूज केसेज एरे के साथ ओके तो बिना देर क्यों करते हैं आज के व आज करवाएगा और जैसी आपके ट्रेनिंग कंप्लिक हो जाते हैं तो नुटरन स्कूल का 300 ज़्यादा टेक कमने के साथ नुटरिक है जिसमें आपको गाइड़ेट प्लेस्मेंट करवाए जाते हैं तो आपको पेमेंट करना पड़ता है नुटरन स्कूल को मतलब पहले और उसके पाद पेमेंट ओके और लाश्ट में चीज़ और बताना चाहिए नुटरन स्कूल का जो अभी जनवरी बैच स्टार्ट हो शुके है उसके एडमिसन फोर्म अभी स्टार्ट हो शुके है अगर आप इसमें इंटरसेट हो तो डिसक्रिशन में एक लिंक अगरेंटर क्या होता है और उसको कैसे यूज करते हैं तो इस परेड़र ऑपरेटर को हमारे जावसकेप का जो एस वर्जन आया था उसमें एक नए फीचर के तोर पर एड किया गया था ओके इसकी हेल्प सरिम क्या कर सकते हैं जो भी हमारे आइड्रेवल ऑब्जक्त होते ह एक हमारा array हो गया, set हो गया, map हो गया जो इसके element होता है उनको हमें spread out कर सकते हैं spread out को मतलब होता हमें उस सिंगल सिंगल पीस में convert कर सकते हैं तो माल लीजिए सबसे पहले इसका syntax बताते हैं तो syntax में क्या होता है आप यहां पर यूज कर लेते हो तो आपको बताता हूं कि जो मारा spread out operator होता न वह एक eraser की तरह होता है तो यहां पर मैं क्या करता हूं एक array करता हूं array के अंदर यहां पर मैं तीन element यहां add करता हूं 1 2 3 ओके और इसके अंदर यहां पर आगे इस एरे के आगे कि अगर यहां पर मैं 3 dot यहां पर spread out operator यूज कर लेता हूं तो इसका यहां पर क्या करेगा simple spread out operator eraser की तरह मैंने आपको बता है यहां पर जो इसके brackets है न इसको erase कर देगा ओके और जो मेरा final output आएगा वो कैसे आएगा one two and three okay तो यह हो गया हमारा spreader operator का syntax और अब इसके अपन पर उपर यूज केसे इस देखते हैं तो अपना जो फस्ट यूज केसे होने वाला है वो क्या होने वाला एक के दो एरे होते हैं हमारे उसको अपन मर्ज कैसे कर सकते हैं spreader operator की help से okay लेकिन उससे भी पहले हम आपको ब comment out करता हूं first case first case में क्या देखेंगे जो मारा array है उसको merge करने की कोसिस करेंगे okay तो जो मारा tradition तरीका है वो apply करने की कोसिस करते हैं फिर उसमें देखते हैं कि क्या रह रहाता है okay तो आपर मैं क्या करता हूं एक array create करने वाला हूं const area one करके okay और इसके अंदर आपन यहां पर करेंगे लगा इन दोनों को डोनों को यहां पर मैं merge करने की कोसिस करता हूं तो एक और array create करते हैं array 3 करके okay और अब इन दोनों को merge करते हैं तो मैं simple यहां पर क्या करता हूं array one array two तो आप क्या होते हैं यह इस तरीके से merge हो जाएंगे तो आप वीडियो को post करके मेरे को अगर हम इस तरीके से करते हैं, तो जो हमारा array है, जो final output है, multi-dimension array बन जाता है, आप यहाँ पर देखेगा, console.log करते हैं, array 3 को यहाँ पर log करवाके देखते हैं, तब यहाँ पर देख सकते हो, कि इसका two dimension यहाँ पर array create हो चुका है, first index पर यह वाला array है, second index पर यह वाला array है, त तो आपको समझ आ गया होगा कि हम दो array को इस तरीके से मर्ज नहीं कर सकते, तो इसमें दिक्कत है थे कि ऐसे मर्ज नहीं कर पाएंगे, तो इसकी जिकपन यहाँ पर क्या यूज करने वाले है, spreader operator का यूज करने वाले है, तो मैं आपको बता दूँ कि मैंने आपको बता है तो 1, 2, 3 इस तरीके से आ रहा है, और इसी के आगे यहाँ पर मैं अगर 3.use कर लेता हूँ, मतलब spreader operator यहाँ यूज कर लेता हूँ, तब क्या चीज़े हो जाएंगे मेरी यहाँ पर, इन जो भी मेरे array element इसको यहाँ पर spread out कर देगा, एक एक चीज़े कर देगा, अब एक six element का एक नया array create हो चुका है, तो यह हमारा first use case था कि अपन दो array को merge कैसे कर सकते हैं, हमारे spreader operator की help से, अब इसके बाद देखने वाले हैं कि दो array को कैसे merge कर सकते हैं, spreader operator की help से, सबसे पहले इस page को यहाँ इसको remove करते हैं, इन सब चीज़ों को, लेकि उससे भी पहले अ क्या बात करेंगे कि कैसे merge कर सकते हैं, तो अपन सबसे पहले traditional तरीका apply करने की courses करते हैं, और फिर उसके मैं आपको drawback बताता हूं कि मैं क्यो use नहीं करना चाहिए, इससे क्या problem create हो जाती है, और हमें क्यो inspirator operator use करना चाहिए, तो यहाँ पर comment add करते हैं, second use case, second use case में क्या कर सकते हैं, using inspirator operator, लेकिन उससे भी पहले मां को tradition तरीका बताना चाहिए, तो माल लेजिए, आपर मैं क्या कर रहा हूं, एक array create कर रहा हूं, array 1, array 1, और इसमें वापस से वो यह अपने 1, 2, 3 element add करते हैं, 1, 2, 3, और इसके बाद एक और array create कर रहे हैं, और जो second array create करना चाह रह आप देख सकते हूं कि इसमें कोई दिक्कत नहीं है, मेरा सही output आ रहा है, लेकिन आपको दिक्कत आ सकती है, तो दिक्कत मैं आपको बताते हूं क्या आने वाली है, तुम आपको बताता हूं उससे भी पहले, जो हमारे javascript में, arrays होते हैं वो एक reference होते हैं, हमारी दो index पर element उसको यहां पर मैं change करता हूँ, और उसकी value अभी 3 है, अब मैं इसको 5 कर देता हूँ, और अब वापस इस console.log करते हैं, array 2, अब यहां पर आप देखेगा, first वाले में यहां पर 3 आ रहा है, और second वाले मेरा 5 वाले है, इसमें मेरा कोई दिक्कत नहीं, यहां पर मैं change किय और अब यहां पर मैं आपको बताता हूँ, दिक्कत क्या आया है, जो हमारा array होता है, वो क्या होता है, reference type होता है, अगर यहां पर मैं वापस इसको array 1 को चीज करने की कोशिज करूँ, तो अब यहां पर देख सकते हो, जो मेरा actual array 1 था, वो ही change हो गया, मतलब यहां पर मैंने copy create की, तो copy create करने से जो मेरा reference type हुआ, इससे मेरा actual origin value array था, वो ही change हो गया, तो इस तरीके से पने इसको copy नहीं करने वाले, तो इसलिए हमें spreader operator यहां पर use करना चाहिए, तो spreader operator यहां पर simple कैसे use कर सकता हूँ, यहां पर इस तरीके से array का sign, और इसको यहां पर मैं spread out कर लू तो यह हो गया हमारा दो चीजा अपने देखी हैं, जो हमारे array होते हैं, अपने spreader operator के साथ इसका manipulation किया है, तो आपको दो चीजा पता होनी चीए, कैसे अपन merge कर सकते हैं, array को merge कर सकते हैं, spreader operator की help से, और second अपने देखा कि किस तरीके से अपन copy बना सकते हैं, तो अभी तक ह जो हमार array होते हैं, उसको कैसे iterate कर सकते हैं, using spreader operator, तो उसमें first अपना case देखने वाला है, string के साथ, तो यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, string rate करने वाला हूँ, const string करके, और इसके अंदर अपन कोई भी string दे सकते हैं, like hello, अब मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, string को array मे convert करने वाला हूँ, using spreader operator, तो उसके लिए मैं को simple यहाँ पर क्या use करना होगा, simple अपको 3 dot यहाँ पर use करने है, यहाँ पर मैं याट करता हूँ, string, sorry, एक नए array के अंदर यहाँ पर इसको assign करवा लेते हैं, और फिर यहाँ पर इसको करते हैं, ठीक है, like new array, और इसके अंदर करते हैं, 3 dot और string, okay, तो यहाँ पर string क्या करेगा, जो भी मेरा यह वाली string है, इसके जो भी element होने वाले है, जो भी इसके character होने वाले है, उसको एक नए array के अंदर assign करके single single value हो जाएंगी, okay, अब यहाँ पर इसके array के अंदर यहाँ मैंने इसको assign करवा लिया है, और यहाँ अलग-अलग value होई जाएंगी, अब मैं आप सबसे पहले इसको console.log करके देखते हैं, इसी string को यहाँ मैं console.log करवा के देख लेता हूं, इस तरीके से, okay, तब यहाँ पर आप देख सकते हो, जो यह मेरी यह वाली string थी, अब एक अलग-अलग values में ऐसे convert हो चुकिया, single single में, और अब वापस से अगर इसको पूरे होगा complete console.log और new array को आप console.log करवाते हैं, console.log new array, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, एक नया array create हो गया, five elements जिसके जो string थी, इसको इस तरीके से करने में, तो यह होगा हमारा single string के बारे में, अब मालने जिए, एक array के अंदर string है, उसको अपन कैसे करवाएंगे, तो उसके लिए अपन, उसके लिए पर यही चीज़ करने वाले है, वो कैसे करेंगे, मालने जिए, कि मैं एक array create करता हूँ, array है, और उसके अंदर element के form में, मेरे पास, एक string है, high, इस तरीके से second पर क्या रखते है, newton, और third element पर क्या रखते है, इस अपन क्या करना है, इस जो array के अंदर element है, उसको एक spread out करना है, तो वो कैसे करेंगे, simple आपको क्या करना है, एक नए array के अंदर अपन इसको store करवा लेते है, new array के अंदर, लेकिन उससे पहले आप मेरे को declare करना पड़ेगा, simple const, new array, अब मैं यहां पर क्या करने वाला हूँ, एक नए array के अंदर इसको store करवाएंगे, और spread out करेंगे सबसे पहले तो, जो मारा first element है, indexes पर element है, उसको spread out करेंगे, okay, तो कैसे spread out करेंगे, तो array का name देना होगा simple, और जो मारा first indexes पर है, वो वाली चीज़े, okay, इसी तरीके से हमें second indexes पर है, उसके लिए करनेंगे, तो उ यहां पर second, तो अब यहां पर आप देख सकते हो, लेकिन हाँ, अब यहां पर आप देख सकते हो, जो एक array के अंदर जो मारा element है, वो एक string के form है, उसको भी हम इस तरीके से convert कर सकते हैं, okay, तो यह होगा हमारा string है, उसको एक array के अंदर कैसे convert कर सकते हैं, okay, यह हमारे iterate कर रह रिमूव कर देता हूं लेकिन मैं आपको बता जो हमारा set होता हूं क्या होता है उसका collection होता है तो यहां पर मैं क्या करता हूं एक नया set करेट करता हूं const set new set करके एक किसको create करते हैं simple आपको set और इसके अंदर अपन element रखते हैं 123 अब इसी को भी आपने spread out कर सकते हैं simple आपको क्या यूज़ करना है यहां पर set is not defined तो हां अपने यहां पर new keyword भी यूज़ करना हुगा अब यह भी क्या बोल रहा है set is not defined है जो अब हम देख सकते हैं जो मेरा set था वो भी आपर spread out हो चुका है यह हो गया हमारा set के बारे हैं कि set को प्न कैसे spread out कर सकते है simple आपन नहीं इसके अंदर आपको कराइं और spread out यहां पर 3 dot इस तरह के से अपर यूज़ कर सकते हैं अब हम देखने वाला है कि जो हमारे arguments object होता है उसके दाद spreader operator को use करने वाला है क्योंकि वह एक बहुत important चीज है तो आपको उसके बारे में जुरूरी ही पता होना चाहिए लेकिन उससे भी पहले मैं आपको बता दूँ कि जो हमारे arguments objects क्या होते हैं argument object हमारे array-like object होता है जिसे किसी function के अंदर ही हम उसको access कर सकते हैं तो आपको एक पुरूपर example लेके बताता हूँ कि उसको कैसे access कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं एक function create करने वाला हूँ सबसे पहले भी और यह function क्या तीन argument यहाँ पर लेने वाला है इस तरीके से तो जो हमारे arguments है तो एक यह array-like object होता है इसको function के अंदर से अक्सेस कर सकते हैं बाहर से इसको access नहीं कर सकते हैं और जो इसकी values होते हैं values कौन सी होगी जो आपको function में पास कर रहे होंगी वह ही इसकी values हो रहे होगी तो यहाँ पर मैं इस function सबसे पहले तो डिक्लेयर करते हैं और इस वाले function को यहाँ पर मैं call कर लेता हूँ और इसके अंदर आप यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर क्या करता हूँ console.log arguments को यहाँ पर सिंपल करता है console.log और इसको यहाँ से copy करके और आप यहाँ पर देख सकते हो एक यहाँ पर मेरा एक object आ गया है लेकिन ऑबजेक्ट किस टाइप का है एक array-like object है लेकिन ऑबजेक्ट है यहाँ जिरो इंडेक्स है एरे की तरह वन इंडेक्स है तो यह हो ग देता हूं एक प्रोपर एकजांपल लेता है कि हमें क्यों arguments object के अंदर हमें operator operator यूज करना चाहिए तो यहाँ पर सबसे पहले मैं function create करता हूं तो function और इस function के अंदर अपन को name so करवाएंगे console पर name so करवाने वाले हैं तो यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूं arguments arguments के बारे मैंने आपको बताई थी arguments एक array-like object होते है किसी function के अंदर से उसको access कर सकते हैं इसके अंदर यहाँ पर क्याने वाला हूं नेम function को जब मैं call करने वाला हूं न तब यहाँ पर मैं के इसके अंदर name भी pass कर रहा हूं ठीक इस तरीके से like first paper pass करते है Newton and second paper ने इसको pass कर रहा हूंगे इसकोड Newton school ने इसकोड ने इसकोड ने इसको अब वापस आते है अपने इस वाले चीज़ पर तो यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूं जो भी यह arguments यह यह like object है इसको मैं map method की help से करता हूं ओके तो like सबसे पहले यहां पर मैं क्या यूज़ करूंगा arguments dot map ओके और map के अंतरे simple मैं यहां पर क्या यूज़ करना होगा एक अलेक से variable create करता हूं name और यहां पर इसको backtick की help से like hi hi and यहां पर dollar sign and string pass कर रहे होंगे ठीक है तो simple यहां पर मैं name pass कर देता हूं okay अब मैं space को save करता हूं तब यहां पर देख से को मेरे को console पर एक error आ रहा है arguments map इसे not for function okay तो इस वाले चीज़ से बसने के लिए हैं simple यहां पर क्या use करने करने वाले है spreader operator यूज़ करने वाले मतलब किसी function arguments के अंदर जो हमारे इस टायप की error आती है उस से बसने के लिए simple arguments sorry क्या यूज़ यूज़ करने वाले spread operator यूज़ करने वाले तो अब यहां पे आप देख सकते हो यह मेरे को console.log करवाना होगा अगर मैं इसको console.log करके देखे इसको console.log कर रहे है तब यहां पे आप देख सकते हो हाई Newton and second line में हाई Newton high school तो यह हो गया हमारा arguments object के अंदर किस तरह के से अपन इसको spreader operator को use कर सकते हैं तो बस गाई आज के वीडियो को बनाने का motive यही था क्योंकि अपन जो react वाले चीज़ सीख रहे हैं उसमें हमारे पास बहुत से time spreader operator use होता है तो आपको complete पता होना अच्छी spreader operator के क्या क्या use cases है तो first में हमने area manipulation के साथ देखा है और second पे देखा है जो हमारे area होता है उसको iterate कर रहे होता है तब हम किस तरह के से spreader operator को use कर सकते हैं ओके तो बस गाई आज के वीडियो के लिए इतना ही मिलते हैं next video में तब तक के लिए बाई